जय हिंद, PCS maker official YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग gyan bindu GS academy का जो प्रैक्टिस सेट हम लोग कवर कर रहे थे वो आज का प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड है। और देखिए ये जो प्रैक्टिस सेट है वो आपका साइंस साइंस एंड टेक से संबंधित है, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी से है। तो प्लीज़ आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, आप वीडियो को मिस मत कीजिएगा फ्रेंड्स। ये आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट, आपके आने वाले जो आपका बिहार DAROGA का वैकेंसी आ रहा है, बिहार पुलिस का वैकेंसी, और आपके आने वाले एग्जाम यानी कि सत्रह दिसंबर को आपका, सॉरी सत्रह नवंबर को है आपका BPSC Exam, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ pcsmaker चैनल से जुड़ जाइए। मैं पीडीएफ वन टू आपको pcsmaker के टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया हूँ, अगर आप नहीं देखे होंगे तो एक बार आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। तो प्लीज़ ये प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड का भी मैं पीडीएफ अपलोड कर दूँगा। देखते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक प्रक्रिया है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं रासायनिक प्रक्रिया की, तो देखिए अगर हम बात करते हैं वाष्पीकरण की, तो वाष्पीकरण ये आपका भौतिक प्रक्रिया है। अगर बात करें द्रवण, तो द्रवण भी आपका भौतिक भौतिक प्रक्रिया है, लेकिन अवक्षेपण आपका रासायनिक प्रक्रिया और ऑक्सीकरण भी आपका क्या है, तो रासायनिक प्रक्रिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी और डी होगा। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बी और डी होता है, यानी कि अवक्षेपण और ऑक्सीकरण ये दोनों जो है आपके कौन सा है, तो रासायनिक प्रक्रिया है। और देखिए अगर आप कोई अदर यूट्यूब चैनल पे अगर देखते हैं जहाँ पे आपको आंसर, क्वेश्चन आंसर बस बताया जाता है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा, आपको गलती होने का चांस वहाँ पे ज़्यादा रहता है। यहाँ पे मैं ऑथेंटिक देता हूँ, ये रोशन आनंद सर के द्वारा ये जितने भी क्वेश्चन को एनालिसिस किया जाता है इसके बाद मैं आप लोग के लिए अपलोड करता हूँ। तो प्लीज़ आप वीडियो को मिस मत कीजिएगा, शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आपको हर एक सेट में एक आध दो क्वेश्चन गलती देखने को मिलते हैं तो मैं वहाँ पे आपको करेक्शन करवाता हूँ। तो देखते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन कि वृक्क यानी किडनी द्वारा शरीर में लवण और जल की मात्रा का नियंत्रण क्या कहलाता है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं वृक्क की, तो देखिए वृक्क की अगर हम बात करते हैं तो रक्त से अतिरिक्त यूरिया जो होता है निकालने का काम कौन करता है, तो वृक्क ही करता है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा कि वृक्क द्वारा शरीर में लवण और जल की मात्रा नियंत्रण करना क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है ऑस्मो रेगुलेशन, ऑस्मो रेगुलेशन कहलाता है, याद रखिएगा। अगर हम बात करते हैं क्या कि देखिए मिक्सचुरेशन, मिक्सचुरेशन की बात करते हैं तो देखिए डेढ़ सौ एम एल जब मूत्र जब हमारे मूत्राशय में जमा होता है तो उसको क्या बोलते हैं, तो मिक्सचुरेशन कहते हैं। और देखिए हमारे मूत्राशय में जो होते हैं, मानव शरीर के मूत्राशय में लगभग जो होते हैं वो ढाई सौ एम एल से तीन सौ एम एल क्या होता है मूत्र जमा होते हैं। तो ये भी ध्यान रखिए, ढाई सौ से तीन सौ एम एल। और हमारा दोनों के मानव का जो दोनों किडनी होता है ना, प्रति एक मिनट में ना दोनों किडनी एक एम एल ए मूत्र का निर्माण करता है, ये भी याद रखिएगा। तो right answer option number B हो जाएगा। अगला तीन नंबर की जंतु और पौधे इस बात में समान होते हैं कि वह दोनों की क्या है, तो देखिए दोनों की दिन और रात हर समय श्वसन करते हैं, ये भी याद रखिएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन फोर नंबर है कि सफ़ेद और लाल फास्फोरस के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए अगर हम बात करते हैं कि सफ़ेद और लाल फास्फोरस, देखिए ये हमारा जो सलाई का जो माच सलाई जो बनता है ना, ये लाल फास्फोरस से ही बनता है, याद रखिएगा। ये सफ़ेद फास्फोरस जो होते हैं ना बहुत क्रियाशील होते हैं, ये तुरंत क्या होता है कि अभिक्रिया कर सकते हैं, लेकिन लाल फास्फोरस तुरंत अभिक्रिया नहीं करते हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन आपका है कि दोनों कार्बन डाइसल्फाइड में विलय होती है, आपका गलत है। देखिए श्वेत घुल जाते हैं लेकिन लाल जो है कार्बन डाइसल्फाइड कार्बन डाइसल्फाइड में विलय नहीं होते, ध्यान रखिएगा। देखिए श्वेत फास्फोरस जो है वह कार्बन डाइसल्फाइड में विलय हो जाते हैं, लेकिन लाल जो है वो नहीं होते। तो पहला आपका गलत हो गया। दूसरा आपका कि दोनों को वायु में गर्म करके ऑक्सीकृत किया जा सकता है, ये आपका सही है। दोनों समान प्रकार के परमाणु है, ये भी आपका सही है। और दोनों को एक दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है, तो ये भी आपका सही है। तो ये गलत कहा जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका गलत हो जाएगा। और याद रखिएगा कि जब फास्फोरस जब फास्फोरस को जब बनाते हैं हम लोग तो याद रखिए इसमें हड्डी की राख, बालू और कोक की ज़रूरत होती है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है फाइव नंबर कि किसी भी जीवित कोशिका के अंदर सूचनाओं का प्रभाव होता है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं, BPSC में क्वेश्चन आया था कि सूचनाओं का प्रभाव जो जीवित कोशिका में कौन करता है, तो एम आर एन ए यानी कि मैसेंजर आर एन ए के द्वारा किया जाता है, एम आर एन ए के द्वारा। अगर बात करते हैं डी एन ए के द्वारा, तो ध्यान रखिएगा कि पीढ़ी दर पीढ़ी सूचनाएं का प्रभाव कौन करता है, तो ये डी एन ए के द्वारा होता है। पीढ़ी दर पीढ़ी सूचनाओं का प्रभाव होता है किसके द्वारा, तो ये डी एन ए के द्वारा होता है। अगला देखिए यहाँ पे देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि एक होता है एम आर एन ए, एक होता है आर आर एन ए और एक होता है टी आर एन ए। तो याद रखिए आर आर एन ए का काम क्या है, तो राइबोसोम का निर्माण करना आर आर एन ए का काम है। राइबोसोम का निर्माण क्या करना आर आर एन ए का काम है, काम है। और टी आर एन ए का काम है क्या कि कोशिका द्रव के कोशिका द्रव से अमीनो अम्ल का राइबोसो राइबोसोम तक ट्रांसफर करना, ये टी आर एन ए का काम है। तो मैं फिर से बोल रहा हूँ सुनिएगा, एम आर एन ए का काम है कि सूचनाओं का प्रभाव करना, आर आर एन ए का काम है राइबोसोम का निर्माण करना और टी आर एन ए का काम है कोशिका द्रव से अमीनो अम्ल का राइबोसोम तक ट्रांसफर करना। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर की किसी द्रव में किसी वस्तु को अंशतः डुबा डूबकर पल पलवन प्लवन करने के लिए वस्तु का घनत्व द्रव के घनत्व से होना चाहिए, तो कितना होना चाहिए, तो इसके घनत्व के कम होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला है सेवन नंबर की क्लोरी क्लोरीकरण प्रक्रिया क्या है। तो देखिए क्लोरीकरण प्रक्रिया से क्या किया जाता है, तो अशुद्ध जल में थोड़ा क्लोरीन डालने से क्या होता है कि जल क्या हो जाता है, शुद्ध हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला आपका एट नंबर क्वेश्चन देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब देखिए बात करते हैं क्या कि मनुष्य तथा मैमेलिया वर्ग के जंतुओं में लाल रक्त कोशिकाएं की न्यूक्लियस नहीं होता है, यानी कि केंद्रक नहीं होता है। बिल्कुल आपका सही है कि मनुष्य तथा मैमेलिया वर्ग में जो होते हैं ना वो न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक आरबीसी में नहीं पाए जाते। लेकिन याद रखिएगा एक्सेप्शन में दो है, एक ऊँट है और दूसरा कौन है तो लामा। ऊंट और लामा जो है इसके अंदर आरबीसी में केंद्रक होते हैं और ये ऊंट और लामा जो है ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, ध्यान रखिए। ऊंट और लामा में केंद्रक आरबीसी के अंदर केंद्रक होते हैं, लेकिन मनुष्य और मैमेलिया में नहीं होते। एक्सेप्शन में दो को याद रखिए, ऊंट और लामा, इसमें आरबीसी में केंद्रक होते हैं।
तो पहला सही है आपका। दूसरा है क्या कि श्वेत रक्त कोशिकाएं न्यूक्लियस युक्त कोशिकाओं हैं और रक्त में इसकी संख्या आरबीसी की अपेक्षा अत्यंत अधिक होती है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं श्वेत रक्त कोशिकाएं न्यूक्लियस युक्त कोशिकाएं हैं और इसमें संख्या आरबीसी की अपेक्षा अत्यंत अधिक नहीं बल्कि कम होती है, याद रखिएगा। रक्त पट्टिकाणु रक्त के थक्का बनाने में सहायक होते तो ये भी आपका सही है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा एक और तीन आपका सही है, एक और तीन, ऑप्शन नंबर सी, एक और तीन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर कि वातावरण में धुंधा मतलब वही धुंध, धुंध नहीं यहाँ पे धुंध मतलब वही जो फॉग जो होता है उसको बोलते हैं, धुंध बन जाने के कारण दिखाई नहीं पड़ते हैं। क्यों, क्यों नहीं पड़ते हैं? क्योंकि प्रकाश के बिखराव के कारण। देखिए तो प्रकाश का जो बिखराव हो जाता है ना, इसीलिए क्या होता है ना कि जब धुंध, जब फॉग कुहासा होता है तो वहाँ पे हमको प्रकाश लौट के हमारी आंखों में नहीं आती, इसलिए नहीं दिखता है। दस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस समूह से के सारे तत्व रेडियो सक्रिय होते हैं? तो किस समूह के सारे तत्व रेडियो सक्रिय होते हैं? तो याद रखिए एक्टिनॉइड। एक्टिनाइड जो एक्टिनाइड समूह के जो तत्व होते हैं वो सब क्या होते हैं? तो सारे तत्व जो होते हैं रेडियो सक्रिय होते हैं। याद रखिए नब्बे, नब्बे से एक सौ तीन यानी कि लगभग चौदह तत्व, चौदह तत्व जो होते हैं एक्टिनाइड समूह के कहलाते हैं। और एक और एक और याद रखिएगा, परमाणु संख्या अंठावन से इकहत्तर ये लैंथेनाइड ग्रुप के, इसमें भी चौदह तत्व होते हैं। तो याद रखिएगा लैंथेनाइड में कौन है? तो अंठावन से इकहत्तर, इसमें चौदह तत्व है, परमाणु संख्या अंठावन से इकहत्तर, और एक्टिनाइड में है नब्बे से एक सौ तीन। ये सब क्या कहलाते हैं? एक्टिनाइड तत्व कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारह नंबर, देखिएगा कि शरीर के वे कोशिकाएं जिनमें शरीर के किसी भी प्रकार की कोशिकाओं में विभाजन तथा विशिष्टीकरण की क्षमता है और जो कई गंभीर बीमारियों पर शोध का केंद्र बिंदु है उन्हें कहते हैं। तो उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें स्टेम कोशिकाएं कहते हैं, स्टेम कोशिकाएं। अगला देखिए बारह नंबर की एक धावक 280 मीटर व्यास की वृत्तीय पथ पर एक समान चाल से दौड़ लगाता है और उसे एक चक्कर पूरा करने में 50 सेकंड का समय लगता है। दो मिनट पचपन सेकंड बाद उसका विस्थापन क्या होगा? देखिए दो मिनट पचपन सेकंड का बा, बाद जो उसका प्रारंभिक और अंतिम दोनों जो होगा 280 मीटर ही होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका तेरह नंबर के निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक लेकिन उष्मा का कुचालक होता है, तो बिल्कुल आपका गलत है। याद रखिए ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक और उष्मा का भी क्या होता है? तो सुचालक ही होता है। उष्मा का क्या होता है? तो सुचालक होता है। माइका उष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक होता है, तो ये आपका सही है कि माइका जो होता है उष्मा का चालक और विद्युत का कुचालक होता है, तो ऑप्शन नंबर बी केवल दो आपका सही है। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर की इनमें से कौन सभी जीवों में वंशानुगत गुणों को पीढ़ी दर पीढ़ी संचारित करते हैं? तो याद रखिए कौन संचारित करते हैं, तो यहाँ पे करते हैं जीन। जीन जो है वह सभी जीवों में वंशानुगत गुणों को पीढ़ी दर पीढ़ी क्या करते हैं? संचारित करते हैं, याद रखिएगा। और याद रखिएगा अगर हम जीन की बात करें तो जीन के बाद जीन के बाद क्या होता है? डीएनए। डीएनए में क्रोमोजोम, क्रोमोजोम के बाद कोशिका, कोशिका क्या होता है? सजीव। सजीव में कोशिका होते हैं, कोशिका में क्रोमोजोम होते हैं, क्रोमोजोम में डीएनए होते हैं और डीएनए में जीन होते हैं, याद रखिएगा। और जीन को क्या कहते हैं? तो अनुवांशिक इकाई कहते हैं जीन को, याद रखिएगा। जीन को कहते हैं अनुवांशिक इकाई और डीएनए को कहते हैं आनुवांशिक पदार्थ, याद रखिएगा। जीन को क्या कहते हैं? अनुवांशिक इकाई और डीएनए को क्या कहते हैं? तो डीएनए को कहते हैं अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। अगला है फिफ्टीन नंबर की निम्न में से इनमें से उपस्थित अंतराणविक आकर्षण के बढ़ते क्रम में अवस्थित की जो पत्थर, तेल, नाइट्रोजन। मतलब कहने का मतलब सबसे ज़्यादा जो आंतरिक बल होता है किसमें होता है? तो आपको पता है कि सबसे ज़्यादा ठोस में, फिर गैस में, या सबसे कम किसमें होता है? तो द्रव में होता है। तो देखिए इसको बढ़ते क्रम में करना, तो नाइट्रोजन, फिर तेल, और सबसे ज़्यादा किसमें होता है? तो पत्थर में। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, सबसे ज़्यादा होता है ठोस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु आकार न्यूनतम होता है? तो याद रखना सिलिकॉन का जो परमाणु आकार जो होता है वह न्यूनतम होता है। सेवेंटीन नंबर के दृष्टि दोष वाले एक व्यक्ति पचास सेंटीमीटर से दूर साफ साफ नहीं देख सकता है, मतलब इसको निकट दृष्टि दोष है। और व्यक्ति के चश्मे में प्रयुक्त लेंस की प्रकृति तथा क्षमता क्या होगी जिससे वह दूरस्थ वस्तु को साफ साफ देख सकता है? तो याद रखिएगा इसको निकट दृष्टि दोष है, और निकट दृष्टि दोष है तो इसको तो सबसे पहले अवतल लेंस की जरूरत है। अगर दूर दृष्टि रहता तो उत्तल लेंस की आवश्यकता होता। देखिए अगर हम बात करते हैं कोई भी मनुष्य जो है वह स्वतः अपने आंखों से इनफाइनाइट तक देख सकता है, यानी कि यू बराबर माइनस इनफाइट हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि भी बराबर आपका हो जाएगा माइनस पचास सेंटीमीटर, आपको निकालना एफ बराबर निकालना। तो देखिए फॉर्मूला आपको है एफ बराबर, तो यानी कि आपको पता है कि लेंस होता है, लेंस सूत्र क्या होता है, वन बाई बी, वन बटा भी माइनस वन बटा you equal to one बटा एफ होता है। यहाँ पे मान पुटअप करेंगे तो मान पुटअप करने के बाद आपका जो हो जाएगा वह एफ बराबर आपका हो जाएगा माइनस पचास सेंटीमीटर। अब डी बराबर यहाँ पे एक फार्मूला होता है, डी बराबर वन बाई एफ। अब एफ का मान रखना है तो वन बाई यहाँ पे वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि माइनस टू डायप्टर हो जाएगा, यानी कि माइनस अवतल हो जाएगा माइनस टू डायप्टर, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला एटीन नंबर के निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए यंग गुणांक, तो न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर इसका यंग गुणांक का जो एसआई मात्रक होता है न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर, ये आपका सही है। उष्माधारिता, उष्माधारिता का एस ए क्या होता है? अगर हम बात करते हैं क्या कि उष्माधारिता की बात करते हैं, इसका एसआई मात्रक joule KG inverse, KG inverse नहीं होता है, बल्कि उष्माधारिता का एसआई मात्रक होता है जूल केजी इनवर्स होता है। ये joule KG inverse kilo inverse जो है ये आपका विशिष्ट उष्माधारिता का एसआई यूनिट है, ये ध्यान रखिएगा। अगला हम बात करते हैं कि श्यानता गुणांक का ऐसा मतलब newton metre, newton second metre inverse square हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण नियतांक का newton metre square KG inverse square हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी कि उष्माधारिता का ऐसा यूनिट क्या होता है तो जूल केजी इनवर्स हो जाएगा। और जूल केजी इनवर्स इंटू के इनवर्स जो है आपका विशिष्ट ऊष्माधारिता का एसआई मात्रक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर कि पानी से निकलने वाले सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है पृष्ठ तनाव के कारण। पृष्ठ तनाव का ऐसा मात्रा क्या होता है? तो न्यूटन पर मीटर होता है, ये भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर के निम्नलिखित में कौन सा सूक्ष्मजीव अदलहनी फसल जैसे गेहूं, मक्का, सरसों, आलू में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक है? तो कौन सा है? तो याद रखिएगा इसको बोलते हैं, यहाँ पे हो जाएगा आपका ए, एजो एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर हो जाएगा। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक यहाँ पे ज कर लीजिएगा। एजोटोबैक्टर जो है वो क्या है? तो देखिए अदलहनी यहाँ पे लिखा है, दलहनी नहीं लिखा गया, ध्यान रखिएगा। अदलहनी फसल जैसे गेहूं, मक्का, सरसों, आलू में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक है कौन? तो एजोटोबैक्टर है। और याद रखिएगा राइजोबियम की, तो दलहनी पौधे में नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम कौन करता है? तो राइजोबियम, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। राइजोबियम का काम क्या है? तो दलहनी पौधे में नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम कौन करता है? तो राइजोबियम। और अदलहनी फसल में जैसे गेहूं, मक्का फसल नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम कौन करता है? तो एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर। दोनों क्वेश्चन में कंफ्यूजन मत होइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अदलहनी अगर बात करें तो एजोटोबैक्टर, अगर दलहनी बात करें तो राइजोबियम। अगला इक्कीस नंबर देखिएगा क्वेश्चन कि, कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हीरा कठोर और ग्रेफाइट मुलायम होता है। तो देखिए ये आपका बिल्कुल सही है कि हीरा कठोर होता है, ग्रेफाइट क्या होता है? मुलायम होता है। हीरा मुलायम और ग्रेफाइट कठोर, तो ये आपका गलत है। हीरा मुलायम नहीं तो हीरा सबसे कठोर होता है। और बात करते हैं कि हीरा विद्युत का कुचालक लेकिन ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक, तो ये भी आपका सही है, और हीरा विद्युत का ये आपका गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा एक और तीन जो है आपका सही है, ऑप्शन नंबर सी में एक और तीन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है आपका बाईस नंबर देखिएगा कि निम्न कथन में से कौन सा कथन सत्य है। तो कथन सत्य को ढूंढना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं क्या कि पृथ्वी के प्रत्येक सतह पर जी का मान समान होता है, तो बिल्कुल आपका गलत है। पृथ्वी के प्रत्येक सतह पर जी का मान समान नहीं होता है। और जी का स्मॉल जी का मान याद रखिए nine point eight metre per second, तो याद रखिएगा जी का मान। अब देखिए पृथ्वी के सतह पर, सतह के ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान कम होता है, तो ये आपका बिल्कुल सही है कि पृथ्वी के सतह के ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान कम होता है। विषुवत रेखा का जी का मान अधिकतम होता है, तो ये आपका गलत है। देखिए विषुवत रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है और ध्रुवों पर जी का मान क्या होता है, तो अधिकतम होता है। ठीक है, इसके जस्ट अपोजिट याद रखिएगा। तो राइट आंसर देखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, इसमें से कथन सत्य है, ऑप्शन नंबर बी। अगला है ट्वेंटी थ्री नंबर की मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसका एकत्र होने के से थकान होती है। देखिए अगर हम बात करते हैं मांसपेशियों में जो लैक्टिक अम्ल का जमा होता है ना, इसलिए हमारे हमारे शरीर में बॉडी का थकान सा फील होता है। और देखिए लैक्टिक अम्ल उत्पन्न क्यों होता है, क्योंकि अगर हम कोई काम करते हैं और कोई काम बहुत तेज़ी से करते हैं, आप रनिंग करते हैं, तो आपके शरीर में क्या होता है ना कि लैक्टिक अम्ल का जमाव इसलिए होता है क्योंकि अनॉक्सी श्वसन या अवायवीय श्वसन के कारण होता है। हम लोग सांस ठीक से नहीं ले पाते, हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल ठीक तरह से हमारे पूरे बॉडी में नहीं जाता है, इसीलिए लैक्टिक अम्ल का जमाव होता है, यानी कि अनॉक्सी श्वसन या अवायवीय श्वसन के कारण यह होता है।
अगला क्वेश्चन है आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि संक्षारण किसी धातु का ऑक्सीकरणीय क्षय है, जैसे कि चांदी का काला होना, लोहे में जंग लगना, कॉपर और पीतल पर हरे रंग का लेप होना संक्षारण किसका उदाहरण है? तो देखिए ये जो उदाहरण है आपके वो विषमा, विषमांग अभिक्रिया और मंद अभिक्रिया दोनों का, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी और डी। देखिए फ्रेंड्स मैं यही आपको बताना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको बहुत सारे, मतलब डायरेक्टली अगर आंसर इसका होगा तो इसका बी आप टिक कर देते, लेकिन आपका इसका आंसर दोनों है, विषमांग अभिक्रिया और मंद अभिक्रिया दोनों इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे आपका मिस्टेक है तो ध्यान रखिएगा। अगला आपका ट्वेंटी फाइव नंबर कि जलीय पादप में कौन सा अस्थायी उत्तक पादप को हल्का बनाता है? तो देखिए हल्का कहने का मतलब क्या कि जो देखिए अगर हम बात करते हैं हल्का बनाता है तो आपका वायु उत्तक है। तो देखिए वायु उत्तक जो होता है ना, वायु उत्तक के कारण ही तैर पाता है पौधा। वायु उत्तक के कारण क्या होता है कि पौधा तैर पाता है। मृदु उत्तक की बात करें तो याद रखिएगा कि भोजन का संग्रह करता है कौन, तो मृदु उत्तक पैरेन्काइमा। अगर बात करते हैं कि दृढ़ उत्तक की, तो देखिए जो पौधे को जो मजबूत कौन बनाता है तो ये दृढ़ उत्तक बनाता है। स्थूल कोण की बात करें तो लचीलापन प्रदान करता है कौन, तो स्थूल कोण। और याद रखिएगा कि वृक्ष में तथा सभी पौधे के जड़ों में क्या स्थूल, स्थूल कोण जो होता है वो पाया जाता है। वृक्ष में तथा सभी पौधे के जड़ों में क्या होता है कि स्थूल कोण पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर की एक लेंस की क्षमता प्लस फाइव डायप्टर है, लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? तो देखिए एफ बराबर होता है आपका वन बाई डी, यानी कि one by five zero point two four होता है, यानी कि बीस सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बीस सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पे है निम्न कथनों पर विचार कीजिए। विद्युत चुंबकीय तरंग निर्वात से होकर गमन नहीं कर सकता है, तो इसमें से कथन सही को चुनना है। तो देखिए विद्युत चुंबकीय तरंग जो है ना किसी भी माध्यम से होकर गमन कर सकता है, निर्वात नहीं, किसी भी माध्यम से होकर गमन कर सकता है, तो पहला आपका गलत हो गया। यांत्रिक तरंग दो प्रकार के होते हैं, अनुप्रस्थ तरंग तथा अनुदैर्ध्य तरंग, तो ये आपका सही है कि यांत्रिक तरंग जो होता है वो दो प्रकार के, अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग होता है। देखिए तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा ये आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और यांत्रिक तरंग निर्वात में किसी माध्यम से ठोस द्रव या गैस में गमन कर सकता है, तो देखिए ये आपका नहीं, ये भी आपका गलत है। देखिए यांत्रिक तरंग ना निर्वात एवं नहीं, निर्वात में नहीं गमन कर सकता है, यांत्रिक तरंग किसी भी माध्यम ठोस द्रव में गमन कर सकता है, तो याद रखिए ऑप्शन नंबर केवल तीन आपका सही है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स 28 नंबर, देखिए निम्नलिखित में से किस रक्त कोशिकाओं की तुलना सैनिकों से की जाती है? तो वो पता है कि सैनिकों से तुलना डब्ल्यूबीसी से की जाती है। डब्ल्यूबीसी याद रखिए हमारे शरीर का जो डब्ल्यूबीसी जो होता है सैनिक की तरह काम करते हैं, ये भी याद रखिएगा। और इसका जीवन काल लगभग दो से चार दिन होता है, आरबीसी का जीवन काल 120 दिन का होता है। और देखिए फ्रेंड्स आप लोग को मैं ये बताना चाहता हूँ कि देखिए आपको डेली इवनिंग में छः पी एम में आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो प्लीज़ आप pcsmaker के टेलीग्राम से जुड़ जाइए। मैं डेली आप लोगों के लिए छः बजे आपको वीडियो तो वीडियो अपलोड कर देता हूं, तो प्लीज़ आप उसे जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स मैं करंट अफेयर्स के लिए मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूं कि आप लोग कमेंट करके बताइएगा एडुटेरिया करंट अफेयर्स के जितने भी जो टॉपिक्स वाइज करंट अफेयर मैं उसको सोचूं कि आप लोगों के लिए पढ़ा दूँ, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइए, तो मैं ज़रूर उसको स्टार्ट जल्दी करने वाला हूँ। तो प्लीज़ pcsmaker channel को जुड़ जाइए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
ट्वेंटी नाइन नंबर है कि कोई आदमी दस के जी के पत्थर को पाँच मीटर की सीढ़ी से नीचे गिराता है, जब पत्थर जमीन पर पहुंचेगा तो उसकी गति ऊर्जा क्या होगी? तो उसकी गति ऊर्जा जो होगी वह चार सौ नब्बे जूल हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। अगला है थर्टी नंबर की किसी टूथपेस्ट की प्रकृति क्या होती है? टूथपेस्ट क्या होता है? तो क्षारीय प्रकृति का होता है। थर्टी फर्स्ट नंबर के निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अगर हम बात करते हैं कि द्रव कांच को तीव्र गति से ठंडा करने पर कांच अपारदर्शी हो जाता है, तो ये आपका गलत है, अपारदर्शी नहीं होगा, ये भंगुर हो जाएगा। द्रव कांच को धीमी गति से ठंडा करने पर कांच भंगुर हो जाता है, तो ये आपका गलत है। धीमी, द्रव को धीमी गति से ठंडा करने पर यह भंगुर नहीं बल्कि अपारदर्शी हो जाएगा। और द्रव कांच को मध्यम, मध्यम गति से ठंडा करना अनिलीकरण कहलाता है, तो ये आपका बिल्कुल सही है कि द्रव कांच को मध्यम गति से ठंडा करने पर अनिलीकरण कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा केवल तीन आपका सही है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला question thirty two number question है आपका कि एक इलेक्ट्रॉन के दूसरे इलेक्ट्रॉन के अधिक समीप जाने पर निकाय का विद्युत स्थिति ऊर्जा क्या होगी? तो इसकी विद्युत स्थिति ऊर्जा क्या होती है? बढ़ती है। अगला थर्टी थ्री नंबर कि जीवों में सर्वाधिक मात्रा में तत्व होते हैं। तो देखिए जीवों में सर्वाधिक मात्रा में जो तत्व होते हैं वो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। जीवों मानव शरीर में जो कार्बन के जो परसेंटेज होता है वो अठारह परसेंट होता है, ऑक्सीजन का पैंसठ परसेंट होता है, अगर हाइड्रोजन की बात करें तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फोर नंबर कि वह जल जो वर्षा जल के साथ छन कर जलस्तर में भूजल के रूप में एकत्रित हो जाता है क्या कहलाता है? तो ये जो कहलाता है वो आपका गुरुत्व गुरुत्व बल कहलाता है, गुरुत्व बल कहलाता है। और ये कोशिकीय जल क्या होता है? तो याद रखिए पौधे के जल केवल कोशिकीय जल ग्रहण करते हैं, मतलब कोशिकीय जल जो होता है ना, पौधे के जो जड़ होते हैं ना, पौधे के जड़ केवल कोशिकीय जल ही ग्रहण करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ पे डी। थर्टी फाइव नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा पिरिमिडीन नाइट्रोजन क्षार नहीं है? तो कौन नहीं है? तो याद रखिए एडेनिन, एडेनिन और गुआनिन जो है आपके प्यूरिन नाइट्रोजन क्षार नहीं है। कौन? तो एडेनिन और गुआनिन ये आपका प्यूरिन नाइट्रोजन क्षार नहीं है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी सिक्स नंबर की सुपरनोवा विस्फोट के बाद तारे का अवशिष्ट भाग अति सघन होकर रेडियो तरंगों का शक्तिशाली स्रोत बन जाता है, इसे क्या नाम दिया जाता है? तो इसे नाम देते हैं हम लोग पल्सर तारा, पल्सर। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी सेवन नंबर कि निम्न कथनों का सत्य कथन को चयन करना है। तो देखिए सत्य कथन की बात करते हैं तो पीत रस गाढ़ा हरे पीले रंग का हल्का अम्लीय नहीं बल्कि हल्का क्षारीय होता तो होता है, तो ये आपका गलत हो गया। तो यहीं पे असत्य, देखिए यहाँ पे असत्य, यहाँ पे सत्य नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे असत्य होगा। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान रखिएगा, ये असत्य कथन को चुनना है। तो आपका असत्य यही है कि पीत रस गाढ़ा हरे पीले रंग का हल्का अम्लीय नहीं बल्कि यह क्या होता है कि क्षारीय होता है। पित्त का महत्वपूर्ण काम है कि वसा पायसीकरण का आपका सही है। व्यक्ति के शरीर में पित्ताशय निकाल दिया जाए तो वह वसा का पाचन नहीं कर पाएगा, तो यह भी आपका सही है। मनुष्य में प्रतिदिन लगभग छः सौ एम एल पित्ताशय स्रावित होता है, यह भी आपका सही। तो right answer option number A आपका गलत है।
थर्टी एट नंबर की पौधे के जड़ों द्वारा सर्वाधिक जल अवशोषण के लिए उपयुक्त तापक्रम क्या होता है? तो उपयुक्त तापक्रम होता है बीस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस। थर्टी नाइन नंबर की जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप से में उत्पन्न होती है? तो ऊर्जा जो उत्पन्न होती है उष्मा के रूप में होती है। फोर्टी नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अन्नास में पुष्पन को प्रेरित करता है? तो याद रखिए कौन सा हार्मोन है, तो ये आपका नाम है हार्मोन का एथिलीन हार्मोन। तो एथिलीन हार्मोन जो है वह अन्नास में पुष्पन को प्रेरित करता है। और याद रखिए फल को पकाने पकाने वाला जो हार्मोन कौन है तो एथिलीन हार्मोन है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं जिब्रेलिन की, तो देखिए अगर हम बात करते हैं जिब्रेलिन की, तो फलों को एक साथ पकाने नहीं देता है जिब्रेलिन हार्मोन। मतलब फल जो होता है हमारे पेड़ में जो पौधे पेड़ में जो फल लगते हैं ना, वो एक साथ नहीं पकने देते, कौन? तो जिब्रेलिन हार्मोन, तो याद रखिएगा। अगर बात करें ऑक्स, ऑक्सीन की, तो ऑक्सीन क्या होता है? तो वृद्धि कराने वाला हार्मोन को ऑक्सीन हार्मोन्स कहते हैं। और ए बी ए हार्मोन जिसको बोलते हैं एबिस, एबि, एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक एसिड पौधे की वृद्धि होने से रोकता है कौन? तो A B A hormone, abscisic hormone, ध्यान रखिएगा। चालीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आपका इकतालीस नंबर कि मानव कोशिकाओं में अगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? देखिए मानव जो कोशिका में अगुणित क्रोमोसोम की संख्या यानी कि आधा क्रोमोसोम की संख्या होती है तेईस, तेईस जोड़ा नहीं बल्कि तेईस होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करते हैं क्या कि स्पर्म सेल, ओवा सेल और पॉलीग्रेन्स, ये तीनों में आधा क्रोमोसोम होते हैं। कौन कौन बताया हम? स्पर्म सेल, ओवा सेल और पॉलीग्रेन, ये तीनों में क्या होता है कि आधा क्रोमोसोम होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए होगा तेईस। अगला है बयालीस नंबर के कैंसर रोग में कोशिकाओं में अनियंत्रित वृद्धि किस कोशिका विभाजन के फलस्वरूप फलस्वरूप होती है? तो समसूत्री विभाजन। विभाजन समसूत्री विभाजन के कारण क्या होता है कि कैंसर रोग में कोशिकाओं में अनियंत्रित वृद्धि जो होती है समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप होती है। अगर हम बात करते हैं अर्धसुस्त अर्ध एवं असूत्री विभाजन की, तो याद रखिए केवल एक कोशिकीय जीव में होते हैं असूत्री विभाजन। अगर बात करते हैं अर्धसूत्री विभाजन की, तो याद रखिए केवल जनन कोशिका में होता है अर्धसूत्री विभाजन। अगला है फोर्टी थ्री नंबर, किसी बिजली बल्ब पर 220 वोल्ट तथा 100 वाट अंकित है, इस बल्ब का प्रतिरोध का मान कितना होगा? तो देखिए इस बल्ब का प्रतिरोध का मान होगा चार सौ चौरासी ओम, यानी कि P बराबर हो जाएगा 100 वाट, V बराबर हो जाएगा 220 वोल्ट, R बराबर वाट। तो P बराबर फॉर्मूला है V square by R, तो V का मान है दो सौ बीस इंटू दो सौ बीस बटा आर हंड्रेड, अब काट दिए तो eight four eight four answer आ जाएगा। फोर्टी फोर नंबर के सागरों की असीम गहराई में अत्यधिक ठंडे संपीड़ित व क्रिस्टलीय बर्फ की अवस्था में मौजूद मीथेन गैस को किस नाम से जाना जाता है? तो मीथेन गैस को मीथेन क्लेथरेट के नाम से जाना जाता है, मीथेन क्लेथरेट। फोर्टी फाइव नंबर, किसी तत्व का रासायनिक गुण कौन तय करता है? तो देखिए किसी तत्व का रासायनिक गुण जो होता है ना इलेक्ट्रॉन की संख्या तय करता है।
आगे याद, इलेक्ट्रॉन की संख्या तय करता है, संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या तय करता है, याद रखिएगा। 46 नंबर की भारत में मलेरिया के 65% रोगियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी उत्तरदायी है? तो याद रखिएगा पी वाइवैक्स, पी वाइवैक्स जो है ये आपके पैंसठ परसेंट रोगियों के लिए परजीवी उत्तरदायी है मलेरिया के लिए। तो पी वाई वैक्स, पी का मतलब होता है प्लाज्मोडियम। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? देखिए देखिए खसरा जो है विषाणु जनित रोग है, दाद जो है कवक जनित रोग है, और गोनेरिया जो है आपके जीवाणु जनित रोग है। लेकिन हैजा जो है विषाणु नहीं बल्कि हैजा जो है जीवाणु जनित रोग है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका गलत हो गया। 48 नंबर की एच टू ओ की अस्थायी कठोरता का कारण क्या है? तो इसका कारण है M G C L two, option number जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर की बड़े आकार के फूल जिसमें सुगंध नहीं होते हैं उसमें परागण का सबसे सामान्य माध्यम क्या है? तो इसमें सामान्य माध्यम है पक्षी, और जिसमें सुगंध की कीटों के द्वारा होता है वो कीट के द्वारा होता है, जिसमें सुगंध हो कीटों के द्वारा तो वो उसमें क्या होता है, तो ये मतलब कि परागण होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पक्षी। आज का लास्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। एस्पिरिन एक प्रकार का दर्द निवारक औषधि है, बिल्कुल सही है। आयोडोफॉर्म का उपयोग रोगाणुनाशक के रूप में होता है, ये भी सही है। मिथाइल आइसोसाइनाइड का उपयोग कीटनाशक दवाई के निर्माण में होता है, ये भी सही है। Right answer option number D हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ये कंप्लीट होता है। इसका आंसर है, मैं आपको पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल पे भेज दूंगा, तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाइए। और प्लीज़ वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो प्लीज़ आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले मैंने वन टू और आज मैं थ्री अपलोड कर रहा हूं, तो प्लीज़ आप इसे शाम को छः बजे देखना ना भूले। आप PCS Maker चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि आपके आने वाले जितने भी एग्जाम है सब एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।